रोयल चलेंजर्स बेंगलोर और दिल्ली कैपिटल्स के बीच आईपिल 2023 के खेले गए मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स के टीम ने अपने होम ग्राउंड पर बेंगलोर को साथ विकेट से माद दी आपको बता दें कि बेंगलोर ने टॉस जीतने के बाद तेले बलेबाजी चुनी टीम के लिए विराट कोहली फाफ डू ट्लेसिस साथी महिपाल लम्रोर जैसे बलेबाजों ने एक शांदार योगदान दिया और टीम ने रिधारिक बीस ओवर में 181 का बड़ा लक्ष है दि दिल्ली कैपिटल्स की टीम ने 100 रन पर ही 182 के टार्गेट को चेस किया बलकि टीम ने 187 रन तीन विकेट पर बनाए और 20 गिंदे बाकी रहते ही 7 विकेट से मुकाबला अपने नाम कर लिया इसके अलावा दिल्ली कैपिटल्स और साथी रॉल चलेंजर बेंगलोर के बीच पर बात करें तो यह मुकाबला किरकिट से जादा कही अन्य चीजों को लेकर भी चर्चा में रहा जिन में कई चीज़ें शामिल है इसके अलावा अगर बात करें दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम की तो वहां के लाइट शो के चलते भी मुकाबले की चर्चा हो रही है दरेसल आपको बता दें कि जिस वक्त बेंगलोर की टीम बलेबाज करने उतरी टीम का आकरी ओवर खेला गया पूरे 20 ओवर का खेल हो गया तब मेड इनिंग्स में अरुण जेटली स्टेडियम में एक शांदार लाइट शो का आयोजिन किया गया जिसको देखकर फैंस का एक शांदार तरीके सायुजित किया गया जिसमें फैंस के बीच उत्साह भरने का भी काम किया गया देखिए लाइट शो के कुछ मज़ेदार वीडियो जिसके अलावा आपको बता दें कि जिस वक्त बेंगलोर की टीम के लिए विराट कोहली बलेबाजिक करने उतरे तब विराट कोहली के नारे लगाते हुए नजर आए बताते कि विराट कोहली दिल्ली के रहने वाले हैं और दिल्ली के लिए उन्हाने काफी करकट खेला है और उन्जेटली स्टेडियम में विराट कोहली ने काफी डोमस्टिक करकट के साथ इंटरनेशनल करकट खेला है ऐसे म लेकिन विराट कोहली जब दिल्ली के मैधान पर दिल्ली के खिलाफ खेलने के लिए उत्रहे तब दिल्ली के फाण सा विराट कोहली कोहली चलाते हूँ नजरा है। पिशले पांच में से टीम ने चार मुकाबले जीते हैं और देली कैपिटल जीत के पट्री पर वापस लौट आई है आपके जो कुछ राय है इस मुकाबले को लेकर लाइट शो को लेकर विराइट गोली के नारो को लेकर कमेंट करके जरू बताएं इस वीडियो को लाइक, शेरो चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें नमस्कार